हेलो फ्रेंड्स, welcome आपको मेरे चैनल पर जिसका नाम है Ride With Deep. बहुत टाइम से कुछ वीडियो नहीं आई थी बुलेट पे यार, तो आज आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ मैं एक। ये है एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस, प्रोज एंड कॉन की बात करेंगे हम बुलेट के, बुलेट थ्री फिफ्टी स्टैंडर्ड के। मुझे इसको चलाते काफ़ी टाइम हो गया है, तो इसके बारे में छोटा सा रिव्यू भी मैं आपके लिए बना सकता हूँ, पर बड़ा रिव्यू की वीडियो अलग बना देंगे, पर अभी शॉर्ट रिव्यू के बारे में आपको बता भी दूंगा और इसके एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, इसके बारे में हम इसकी थोड़ी सी बात कर लेंगे। तो देखो, सबसे पहले मैं इसकी बात करता हूँ डिसएडवांटेज की। अगर मैं इसके डिसएडवांटेज की बात करूँ तो देखो, इसमें जो टायर साइज़ है पिछला, जैसे आपको पता है, आपने पुरानी वीडियो भी मेरी देखी होगी, पीछे का जो टायर है सबको पता है यार, स्टैंडर्ड का पिछला का टायर स्लिम आता है बहुत ज़्यादा। मैंने चेंज करवा रखा है, आप जाके देख सकते हैं अगर ये टायर कौन सा है कैसा है, जाके आप मेरी वीडियो देख सकते हैं पुरानी। ये रैलको का टायर है, बहुत बढ़िया टायर है यार। इसका एक्सपीरियंस मतलब मैं आपको शेयर करूँगा फिर से कभी। मैंने तो नया नया डलवाया था उस टाइम, अब इसका एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया है। पहले तो इसका टायर स्लिम आता है, आप चेंज करवा सकते हैं। रियर टायर तो करवा लो, फ्रंट टायर मैंने इसका चेंज नहीं करवाया। आप देख सकते हो फ्रंट टायर इसका एज it is है, फ्रंट टायर मैंने नहीं चेंज करवाया क्योंकि फ्रंट टायर पंचर कम होता है यार, सिंपल सी बात है। ज़्यादातर पंचर अगर होता भी है तो रियर होता है, तो हमने ट्यूबलेस टायर लगवा रखा है। पहला इसका स्लिम टायर आता है, डिसएडवांटेज में आता है ये पॉइंट, क्योंकि इतना स्लिम टायर बुलेट में नहीं होना चाहिए यार। तुम्हें पता है बुलेट एक बड़ी गाड़ी है, इसके टायर पंचर हो जाए तो बहुत प्रॉब्लम वाली बात है। इसलिए सेकंड है इसका कि यार बी एस सिक्स है ये, तो आपको पता है बी एस सिक्स की मेंटेनेंस जो है ना, मतलब कार्बोरेटर से कंपेयर करें तो ज़्यादा है। वैसे ये कोई डिसएडवांटेज नहीं आता प्रॉपर, क्योंकि इसके अगले प्लस पॉइंट है, पर अगर मैं कंपैरिजन में जाऊँ कार्बोरेटर वाली के, तो इसकी इसकी जो मेंटेनेंस है कार्बोरेटर वाली बाइक से ज़्यादा आती है, तो ये डिसएडवांटेज में पॉइंट कवर हो जाता है। क्योंकि अगर आप फ्यूल ढंग से नहीं भरवाते, इसमें फ्यूल आपको मेंटेन करके रखना पड़ता है, हाफ टैंकी कम से कम आप इसकी रखनी पड़ती है, तो जाके आगे इसकी जो मोटर है इसके अंदर टैंक के अंदर वो प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगी। थर्ड पॉइंट इसके रियर ड्रम ब्रेक की बात करते हैं। जो पीछे इसका ड्रम ब्रेक आती है, आपको सबको पता है यार। आगे की तो डिस्क ब्रेक बहुत बढ़िया है, मैं इसके बारे में बात करेंगे आगे हम, पर पिछला ड्रम ब्रेक है, अभी भी मान लो मेरे को जितना भी टाइम हुआ है चलाते टाइम, इसके यार ड्रम ब्रेक बहुत आवाज़ करते हैं। मतलब ड्रम ब्रेक होने की वजह से इसके ब्रेक शू बार बार आपको करवाने पड़ेंगे चेंज, तो डिसएडवांटेज है ये भी बड़ा। पीछे भी डिस्क होती तो ज़्यादा बढ़िया था, स्टैंडर्ड में आती नहीं है तो क्या कर सकते हैं हम, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, ये इसका साउंड बहुत कम है। अगर बी एस फोर के भी कंपेयर करूँ ना मैं, तो साउंड बहुत कम है। अब ये मत कहना यार कि एग्जॉस्ट चेंज करवा लो वगैरह वगैरह। लीगल एग्जॉस्ट की बात करें तो लीगल एग्जॉस्ट में साउंड किसी का नहीं आता, इंदौरी का आता है दिल्ली में यार, उस पर भी चलाना है आपको पता है। इंदौरी वैसे साउंड सही देती है बाइक, एक बार मैंने ट्राई किया था, बट वो भी पुलिस वाले रोकते हैं तो दिल्ली में बहुत मुश्किल है चलाना उसको। रेगुलर चलती है मेरी गाड़ी, तो रेगुलर चलाने वाले के लिए तो फिर फ़ायदा है नहीं कोई भी एग्जॉस्ट चेंज करवाने का। कभी कभी अंदर चला सकते हो तो उसका अलग बात है। तो इसकी साउंड बहुत कम है बी एस फोर के कंपेरिजन में, लगता है जैसे स्टार्ट हुई है या नहीं हुई है, ये भी डिसएडवांटेज में आता है।
और लास्ट पॉइंट देखो, ये तो मैं आपके एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि इसमें ना पानी इकट्ठा हो जाता है अगर आप उसे वॉश करते हैं। मान लो अगर इसको वॉश करता हूँ मैं तो इसमें पानी, एक मैं इसको बताऊँगा भी क्यों, क्या इसका सॉल्यूशन क्या है। यहाँ पे जब मैं इसको गाड़ी को वॉश करते हो आप, तो सब वॉश करते हैं, कोई भी धोता है गाड़ी को, तो इसके ना यहाँ पानी इकट्ठा हो जाता है यहाँ पे, जिसकी वजह से मेरे साथ एक बार हुआ, पर मैंने उसका सॉल्यूशन निकाल लिया, वो भी आपको बताता हूँ मैं। यहाँ पानी इकट्ठा हो जाता है जब बारिश वारिश आती है, जैसे बारिश बारिश के बीच में आई थी, तो उसका क्या सॉल्यूशन है, आप उसे स्टार्ट ना करो। जैसे बारिश आएगी आप बारिश में गाड़ी स्टार्ट मत करो, बारिश के बाद यहाँ पे पानी जो इकट्ठा हो रखा है, कपड़ा लेके उसको पहले सुखा लो अच्छे से। पानी जब यहाँ पे नहीं रहेगा तो अंदर भी नहीं जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, फिर आपकी गाड़ी मिसिंग नहीं करेगी। पहले मेरे साथ हुआ था ऐसा कि मिसिंग करनी हुई, उसके बाद फिर मैंने जब ऐसा करा, फिर मैंने अब अब अभी बारिश आती है तो मैं वहाँ से पानी निकाल लेता हूँ, जिसकी वजह से प्रॉब्लम नहीं आती। तो ये थे कुछ इसके डिसएडवांटेज। ज़्यादा डिसएडवांटेज नहीं है, कोई बहुत बड़ी बातें भी नहीं है, एजेट्स हो सकती हैं, इसलिए सारे स्टैंडर्ड चला लेते हैं। एडवांटेज की तो यार इसकी लाइन लगी हुई है, सबको पता है, इससे ज़्यादा एडवांटेज किसी गाड़ी के है ही नहीं। एडवांटेजेस की बात करते हैं, इसकी लुक सबसे पहली, आपको पता ही यार विंटेज लुक देती है गाड़ी, इससे बढ़िया गाड़ी में किसी बुक इससे बढ़िया किसी बाइक की लुक है ही नहीं, क्योंकि पूरी की पूरी जो गाड़ी एक तो लोहे की बनी हुई है, ऊपर से लुक इसकी विंटेज है। इस टाइम पे भी सेम उसी में बिक रही है ये, सेम लुक के साथ, सिर्फ इंजन चेंज कर दिया गया। पुरानी गाड़ी में भी यही होता था, बल्कि पुरानी गाड़ी से इसकी लुक ज़्यादा अच्छी लगती है मुझे, क्योंकि इसका टैंक साइज़ अगर आप देखेंगे पुरानी वाली बुलेट से थोड़ा बड़ा होता है टैंक साइज़। यहाँ पे अगर आप पुरानी बुलेट देखोगे, कंपेयर करोगे, देखो इसका साइड ब्रॉड होता है टैंक का, पुरानी बुलेट का इतना ब्रॉड नहीं होता। तो ये था इसका फर्स्ट पॉइंट, इसकी लुक जो है, मतलब यंग जनरेशन ले लो, ओल्ड जनरेशन ले लो, इसकी लुक जो है एकदम सबके लिए सूट करती है। यंग लड़के भी इसको बहुत पसंद करते हैं, और जो अगर किसी ओल्ड एज पर्सन चलाना चाहता है इसे, वो भी बहुत चलाते हैं, अभी तक मेंटेन करके रखते हैं अपनी गाड़ियों को कुछ लोग। सेकंड पॉइंट है इसका बिल्ड क्वालिटी। भाई बिल्ड क्वालिटी तो ऑसम है यार। मैंने ये थोड़ी शाइन नहीं दे रही मेरी बाइक, वो बात अलग है, मैंने क्या लेमिनेशन करवा रखी है इस पर, इसलिए शाइन नहीं दे रही। लेमिनेशन उतरवाऊंगा तो एकदम शाइन निकलेगी गाड़ी के अंदर। बिल्ड क्वालिटी की बात करें भाई, लोहा है पूरा का पूरा, टैंक से लेके, टैंक तो चलो सबका ही लोहा होता है, मड गार्ड इसके ये पूरा का पूरा लोहा है। मान लो कहीं लगे किसी को, किसी को ठोकोगे तो यार उसी को लगेगी, आपको कुछ होना नहीं है, आपकी गाड़ी को भी समझ लो। यहीं पे भी ये भी पूरा लोहा है, कहीं पे प्लास्टिक वाला कोई सीन ही नहीं है यार गाड़ी के अंदर। तो बिल्ड क्वालिटी इसकी एक ज़बरदस्त है एकदम। सेकंड पॉइंट आता है एडवांटेज के अंदर इसकी बिल्ड क्वालिटी। हाँ तो भाई नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है इसके एडवांटेज में इसका माइलेज। यार मुझे नहीं पता था कि बुलेट इतनी ज़्यादा माइलेज देती है सच में, क्योंकि मैंने इससे पहले पुरानी बुलेट थी तो वो तो इतनी माइलेज नहीं देती थी, मेरी बीस पच्चीस पे रुक जाती थी, बट ये मुझे थर्टी फाइव प्लस माइलेज देती है आसानी से। हालांकि मैंने स्टॉक वॉक सब कुछ रखा हुआ है, इसके साइलेंसर भी लीगल है और वो बेंड पाइप भी चेंज नहीं करवाया हुआ, तब भी मुझे थर्टी फाइव प्लस आराम से माइलेज देती है ये।
तो अगर आप इसको चेंज करवाते हैं इसका बेंड पाइप वगैरह, तो जाके इसकी माइलेज पे इफेक्ट पड़ता है, थोड़ा बहुत ही पड़ेगा, फिर भी तीस तक तो आपको दे ही देगी, ठीक है ना। तो इसकी माइलेज बहुत बढ़िया है बाकी बाइकों से कंपैरिजन में यार। इतना बड़ा इंजन होने के बाद आपको इतनी ज़्यादा माइलेज मिल रही है, तो ये एक प्लस पॉइंट है। तो ये एडवांटेज के अंदर आता है, इसकी माइलेज बहुत अच्छी है। थर्टी फाइव प्लस मान के चलो, चालीस तो टच नहीं होगी मेरे को लगता है, पर थर्टी फाइव प्लस तो देती देती है। इसके बाद इसकी मेंटेनेंस की बात करते हैं। मेंटेनेंस भी इसके प्लस पॉइंट में आता है यार। इसकी तो मेंटेनेंस अभी तो मुझे नहीं लगता, अगर आप मेंटेन करते हैं अपनी गाड़ी को तो इसकी मेंटेनेंस कम ही है। कुछ लोग कहते हैं यार इसकी मेंटेनेंस हाथ ही रखा है, बुलेट है तो ऐसा कुछ बोलते हैं। चलो ठीक है, वो सब तो ठीक है, पर आपको उसके हिसाब से वो भी तो दे रही है सर्विस। अब मान लो बुलेट इतनी बड़ी गाड़ी है, आपको लुक देती है, इतना नाम है इसका, चलाने में मज़ा देती है, तो मेंटेनेंस जिस जितनी इसकी होनी चाहिए थी इसके प्लस पॉइंट के अकॉर्डिंगली कम ही है। सर्विस भी यार बारह तेरह सौ रुपये में सर्विस हो जाती है, इंजन डलवाओ वही सर्विस होती है। बाकी मेंटेन करने के ऊपर होता है, अगर आप मेंटेन करते हैं अपनी गाड़ी को तो मेंटेन रहेगी वो, मेंटेनेंस इसकी कम ही है मुझे ऐसा लगता है, तो प्लस पॉइंट के अंदर आता है ये पॉइंट भी, ठीक है। उसके बाद का नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, इसकी रीसेल वैल्यू। भाई इसकी रीसेल वैल्यू ज़बरदस्त है। आपको एग्जांपल देता हूँ, इससे पहले भी मेरे पास एक बुलेट थी, बी एस फोर थी, अठारह मॉडल था। अठारह मॉडल को भी मान लो मैंने जब बेचा, फिर मैंने ये नई ली थी क्योंकि मुझे थोड़ा सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा था उससे। तो जब मैंने उसको बेचा तो मान लो मुझे एक लाख बीस हज़ार की मेरी गाड़ी बिकी थी वो अट्ठारह मॉडल होने के बाद भी। और वो तेईस में तेईस में बेची मैंने, मान लो जनवरी की बात है, इससे पहले जनवरी या दिसंबर मान लो बाईस में, तो भी मुझे उसके एक बीस दे दिए उसने गाड़ी ने। मतलब अगर आप बुलेट लेते हो, आपके पास पड़ी हुई है, वो नहीं चलाते, आप थोड़े टाइम बाद सेल करते हो, तो यार दस बीस हज़ार के लॉस में आपको वो बिक जाएगी। ये समझ लो कोई भी ले लेगा उसको, चाहे वो कितना भी पुराना मॉडल है। इवन अठारह बोला है मैंने, तो चौदह पंद्रह मॉडल की गाड़ी भी लाख रुपए आपको आराम से दे देगी। इसकी रीसेल वैल्यू बहुत सॉलिड है। ऐसी बाइकों की रीसेल वैल्यू होती नहीं है नॉर्मली। अगर हम कोई भी दूसरी बाइक खरीदते हैं, अपाची, पल्सर वगैरह, तो एक बार वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है, एक बार ले लिया उसको, उसके बाद क्या होता है, एक बार लेने के बाद दोबारा वो बिकेगी नहीं उतने की, आधे से भी कम रेट में जाती है। इसके साथ ऐसा नहीं है, तो इसकी रीसेल वैल्यू एक नेक्स्ट पॉइंट है। इसके बाद टायर साइज़ की बात कर रहा हूँ मैं। देखो, एक मैंने टायर साइज डिसएडवांटेज में बताया था, वो टायर साइज़ था, ये टायर हाइट की बात कर रहा हूँ इस टाइम पे मैं, ये प्लस पॉइंट है। टायर हाइट की बात करें यार, देखो इसका रियर टायर का साइज़ देखो आप, फ्रंट का, सॉरी फ्रंट और रियर का नाइनटीन इंच के टायर आते हैं। मैं स्लिम की बात नहीं कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना, मैं ये नहीं कह रहा इसकी ब्रॉडनेस ज़्यादा है या कम है, ब्रॉडनेस तो कम ही है वो तो है ही, पर इसकी हाइट की बात कर रहा हूँ। इसकी हाइट देखोगे आप, नाइनटीन इंच का इसका टायर आता है, अब फ्रंट भी और बैक भी देखो आप इसका नाइनटीन इंच का। मतलब इसको चलाने के बाद ऐसा ऑब्जर्व होता है यार कि गड्ढे में तो आपको पता नहीं लग रहा क्या निकल रही है, गाड़ी निकल रही नहीं निकल रही। तो मतलब इसकी हाइट इतनी ज़्यादा है टायर की, तो हमें पता ही नहीं लगता कि रोड के ऊपर कि क्या निकल गया, पत्थर वगैरह, गड्ढा वगैरह। तो ये भी प्लस पॉइंट है, जो लोग रखते हैं इनको उन्होंने ऑब्जर्व करा होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, आपको पता लग गया होगा। दूसरी बाइकें जो होती हैं छोटे टायर वाली वाली, पता लग जाता है रोड के ऊपर की चल रही है, तो हमें लगता भी है गड्ढा वगैरह। सीट भी इसकी मुझे कंफर्टेबल लगती है, सीट में कोई इशू नहीं है, बहुत अच्छा इसमें कुशन वगैरह दे रखा है इन्होंने। तो ये सब बहुत बढ़िया है। तो टायर साइज़, टायर की जो हाइट है सॉरी, वो भी इसका प्लस पॉइंट है। बहुत ज़्यादा हाइट है टायर की, इसकी वजह से हमें चलाने में बहुत कंफर्टेबल फील होता है। गड्ढा वगैरह इतनी आसानी से नहीं पता लगता कि यार ये कुछ है गड्ढा वगैरह, इसलिए तो ये भी प्लस पॉइंट है। उसके बाद मॉडिफिकेशन, लास्ट प्लस पॉइंट है इसका। प्लस पॉइंट तो यार मैं गिनवाते थक जाऊंगा आपको, बहुत सारे निकले हैं, पर इसमें मॉडिफिकेशंस की बात करूं, क्योंकि पूरी बाइक ओपन है, सबको पता है बुलेट से ज़्यादा मॉडिफिकेशन किसी गाड़ी में होती नहीं है। पूरी की पूरी बाइक खुली हुई है यार, यहाँ से इंजन खुला हुआ है, आगे के मतलब सब कुछ टैंक वगैरह देखो सब कुछ ओपन है। नॉर्मली बाइक जो होती है वो कवर्ड होती है, प्लास्टिक पार्ट्स लगे होते हैं इधर उधर, तो मॉडिफाई नहीं हो पाती। इसमें जितना मतलब कुआं है यार, जितना मर्जी पैसा डाल लो आप, मॉडिफिकेशन इसकी ख़त्म नहीं हो सकती कभी भी। मैंने भी पूरी मॉडिफाई करवा रखी है, जो बेसिक मॉडिफिकेशन लगती है मुझे एक्सटेंडेड में होनी चाहिए वही करवाई है, कोई शोशेबाजी वाली नहीं करवाई मैंने। अलॉय व्हील चेंज है, आपको पता है, मॉडिफिकेशन वाली वीडियो आप देख सकते हैं मेरी जाके चैनल। तो बहुत है यार, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, तो आप लुक बताए ना गाड़ी कैसी लग रही है। अभी और मॉडिफिकेशन भी करवानी है, ऐसा नहीं कि मैं रुक गया हूँ उस पर, और होंगी, बट टाइम बहुत कम मिलता है यार वीडियो बनाने का भी और वैसे भी। तो आप कमेंट करके बता देना कि आपको एडवांटेज डिसएडवांटेज और कौन से लगे कि इसमें एडवांटेज है और डिसएडवांटेज जो मैं नहीं बता पाया आपको। बाकी लोग भी बुलेट ऑन करते हैं तो उनको पता होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना अगर चैनल पर नए हैं तो, वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना। ऐसे ही मिलते रहेंगे, वीडियो देखते रहना, आप लोगों का बहुत प्यार मिलता है। तो मिलते हैं आगे किसी ऐसी नई वीडियो में। Okay friends, bye bye.